मैं देपिका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल देपिका मेडिटेशन पावर में दोस्तों मैंने अपने पहले वीडियो में टेंशन और स्ट्रेस की बात की थी बट आज ये वीडियो उन लोगों के लिए खास है जो किसी भी तरहें के डिप्रेशन में है तो आज सबसे पहले हम ये जानते हैं कि डिप्रेशन है क्या डिप्रेशन एक मानसिक रोग है बट हमारे दीश के लोगों को शारिरिक रोगों के बारे में तो सब पता होता है लेकिन अगर किसी को मानसिक रोग हो जाता है तो उन्हें या तो पता नहीं होता या उस रोख को वो इग्नोर करते रहते हैं जिसके पहानत परिडाम भी हमें भुगतने पढ़ सकते हैं तो आएए दोस्तों सबसे पहले हम यह जान देते हैं कि डिप्रेशन है क्या डिप्रेशन शब्द डिप्रेस से बना है Friends, Depress का मीनिंग है किसी की गतिविधी या शक्ति को कम करना यह फ्रांसिसी शव्थ है जो Depressor से आता है इसका अर्थ है बल से दीचे गिराना या दबाना Depression के कई लक्षन हो सकते हैं व्यक्ति उदास रहने लगता है उसके moods जल्दी जल्दी swing होने लगते हैं उसका किसी कारे में मन नहीं लगेगा उसे किसी भी चीज से डर लगदेगा वै अकेला रहेगा या अकेला रहना ही उसे अच्छा लगेगा भूप नहीं लगेगी सिर में लगातार दर्द भी रह सकता है नींद कम होती जाती है प्रिंट्स डॉक्टर के पास तो जाना ही चाहिए परन्तु कुछ चीजों से आप खुद भी Depression को काफी हद तक कम कर सकते हैं आईए इसी के बारे में पहले चाचा करते हैं जैसे आप खुश रहने की कोशिश करें सैर करें म्यूजिक सुनें अपने परिवार या फ्रेंड्स के साथ समय व्यतीत करें लाइफ को complicated ना बनाएं किसी भी negative चीज या negative लोगों से ना मिलें खुद से प्यार करें अपने अंदर ये विश्वास लाएं कि अगर आपको depression की problem है तो आप अपने द्रड निश्य और अपनी आंतरिक शक्ती से और दवाईयों की मदद से खुद को ठीक कर लेंगे जब आप खुद पर विश्वास करेंगे तो यकीन मानिए कि आप 80% खुद ही ठीक होने लगेंगे क्योंकि आपके अंदर एक ऐसी शक्ती है जो आपको किसी भी रोग से मुक्ति दिला सकती है आपको अपने डॉक्टर के कहने अंसार दवाईया भी देनी चाहिए काउंसलिंग या थेरपी ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है डिप्रेशन को कम करने का और मेडिटेशन जैसे कि मैं हर बार कहती हूँ एक बहुत ही अच्छा तरीका है और सरल तरीका है जो डिप्रेशन को बहुत कम करेगा और आपके मन में नेगेटिव विचार नहीं आने देगा दोस्तों डाइट को कंचोल करके और डिप्रेशन को कम करने वाली डाइट को लेकर आप अपने अंदर एक उजा महसूस कर सकते हैं और डिप्रेशन को कम कर सकते हैं तो दोस्तों इसी के साथ मैं इजाज़त लेती हूँ, खोश रहिए, स्वस्त रहिए, stay fit, stay blessed, thank you, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, like कीजिए, share कीजिए and comment also, please thank you very much for watching my videos, thank you friends.